हेलो बच्चों, प्लांट किंगडम का नेक्स्ट टॉपिक है जिम्नोस्पर्म्स। आज हम लोग एनसीईआरटी से पढ़ेंगे, तो आप अपनी इलेवेंथ एनसीईआरटी ओपन कर लीजिए बच्चों, और हम लोग मार्क भी करते चलिए जो इम्पोर्टेंट है। वर्ड टू वर्ड मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ तो आपको चीज़ें बहुत अच्छे से समझ में आएंगी। चलिए स्टार्ट करते हैं। The gymnosperm, gymnos का मतलब नेकेड, स्पर्म का मतलब सीड्स। इसका मतलब ये है नेकेड सीड्स रखने वाले को जिम्नोस्पर्म कहते हैं। नेकेड सीड का मतलब ये है कि फर्टिलाइजेशन के बाद बेटा ओव्यूल ही सीड में कन्वर्ट होता है और ओवरियन वॉल ही फ्रूट वॉल में कन्वर्ट होती है और ओवरी फ्रूट में। तो अगर ओव्यूल ही नेकेड होगा तभी तो सीड नेकेड होगा, मतलब ओव्यूल के सराउंडिंग में ओवरी वॉल नहीं होती है। इसका मतलब ये है कि जिम्नोस्पर्म में कभी भी फ्रूट नहीं पाया जाता है, फ्लावर तो नहीं पाया जाएगा, सीड पाया जाएगा, वो भी नेकेड, क्योंकि ओव्यूल पाया जाता है विदाउट ओवरी वॉल। तो ये कभी भी क्लोज्ड नहीं होता है, एक्सपोज्ड होता है। तो आगे लिख रहे हैं, are plants in which the ovules are not enclosed by any ovary wall. Ovary wall ही नहीं है तो फ्रूट वॉल नहीं होगा, फ्रूट नहीं होगा और ओव्यूल एक्सपोज्ड होगा, ओव्यूल कवर्ड नहीं होगा, तो भविष्य में सीड भी कवर्ड नहीं होगा। And remain expose both before and after fertilization, पहले भी और बाद में भी। The seeds that develop post fertilization, आप जानते हैं ओव्यूल जो है वो फर्टिलाइजेशन के बाद सीड बन जाता है। आर not covered, वो भी कवर्ड नहीं हो, जब ओव्यूल कवर्ड नहीं है तो सीड भी कवर्ड नहीं होगा, इसीलिए सीड नेकेड होता है, नेकेड सीड, इसीलिए जिम्नोस्पर्म को बोला जाता है। Gymnosperm include medium size trees भी आते हैं इसमें, टॉल ट्रीज भी आते हैं बच्चों, एंड श्रब्स, झाड़ियां भी आती हैं। तो इन तीनों को याद रखें, medium size trees, tall trees and shrubs. One of the gymnosperm, एक जाइंट रेडवुड ट्री सिकोया है, is one of the tallest tree species. Sequoia के प्लांट टॉलेस्ट ट्री स्पीसीज में आते हैं, जो कि जाइंट रेडवुड ट्री है जिम्नोस्पर्म में। अब बात करते हैं इनकी प्लांट बॉडी में रूट, स्टेम, लीफ की। आप जानते हैं रूट भी वेल डेवलप्ड, स्टेम भी और लीफ भी वेल डेवलप्ड होगा। तो the roots are generally tap root. Tap root मतलब roots formed by the elongation of the radicle.
रेडिकल से डायरेक्ट बनती है, इसलिए टैप रूट पाई जाती है। Roots in some genera, most important बात है, roots in some genera है fungal association in the form of mycorrhiza, example Pinus. तो बेटा जब ये जिम्नोस्पर्म जिम्नो और एनजीओ दोनों हायर प्लांट में आते हैं, हायर प्लांट की रूट के साथ जब फंजाई एसोसिएशन करती है तो म्यूचुअलिज्म और सिम्बायोसिस करती है, दोनों को बेनिफिट होता है। जिस, अ, म्यूचुअलिस्टिक रिलेशनशिप को हम लोग, अ, माइकोराइजा कहते हैं। और पाइनस में ये सबसे बढ़िया देखने को मिलता है क्योंकि पाइनस के सीड ऑब्लिगेटली डिपेंड होते हैं, वो बिना माइकोराइजा के सर्वाइव ही नहीं करते, जर्मिनेट ही नहीं करते हैं। तो याद रखना है आपको, पाइनस क्या बनाता है, माइकोराइजा विद फंजाई। जबकि आगे क्या है, वाइल इन सम अदर्स, जैसे साइकस के अंदर स्मॉल छोटी स्पेशलाइज्ड रूट्स होती हैं जिन्हें स्पेशली बोला जाता है, मार्क कीजिएगा कोरालॉइड रूट्स, उनके साथ एसोसिएट होते हैं नाइट्रोजन फिक्सिंग साइनोबैक्टीरिया। आप याद रखिएगा ये प्रोकैरियोट है नाइट्रोजन फिक्सिंग साइनोबैक्टीरिया, जिसका नाम है नॉस्टॉक, और ये कोरालॉइड रूट ऑफ साइकस के साथ यहाँ पर एसोसिएशन बनाता है नाइट्रोजन फिक्सेशन के लिए। तो दोनों माइकोराइजा और यहाँ पे कोरालॉइड रूट्स के साथ नॉस्टॉक का एसोसिएशन नाइट्रोजन फिक्सेशन, दोनों याद रखना है। स्टेम जो है अनब्रांच्ड, अ, हो सकते हैं और ब्रांच्ड भी। तो अनब्रांच्ड आपको साइकस में देखने को मिलेंगे, ब्रांच्ड आपको पाइनस सेड्रस में मार्क कर लीजिए। लीव्स जो हैं वो सिंपल भी हो सकती हैं और कंपाउंड भी हो सकती हैं। इन साइकस के अंदर देखेंगे पिन्नेट लीव्स। अब ये मार्फोलॉजी में हम लोग पढ़ चुके हैं, पिन्नेट का मतलब क्या होता है बच्चों कि एक ही एक्सिस पर लीव्स अरेंज हो और एक ही पॉइंट पे होती हैं तो क्या बोलते हैं, पामेट। तो यहाँ साइकस में पिन्नेट लीव्स होती हैं, persist for a few years, कई सालों तक वो, अ, लगी रहती हैं, मतलब वो गिरती नहीं है, परसिस्ट रहती हैं। The leaves in gymnosperm are well adapted, इनकी लीव्स बच्चों बहुत वेल अडाप्टेड होती हैं, जो एक्सट्रीमली कंडीशंस को, हार्श हैबिटेट को भी या विपरीत परिस्थितियों में भी अच्छे से सर्वाइव करती हैं, जैसे एक्सट्रीम टेम्परेचर को भी झेलती हैं, ह्यूमिडिटी को या फिर विंड को झेलती हैं, क्योंकि ये ज़ीरोफिटिक कंडीशन में पाए जाते हैं। जैसे कि, अ, तो वहाँ पे सनलाइट की इंटेंसिटी ज़्यादा है तो ट्रांसपिरेशनल लॉस से बचना है, तो लीव्स में इनमें एडाप्टेशन बहुत अच्छा होता है। जैसे कि जिम्नोस्पर्म के एक पार्ट, अ, कोनीफर्स प्लांट में निडल लाइक लीव्स होती है, उससे सरफेस एरिया घट जाता है, तो और थिक क्यूटिकल होती है उसके ऊपर, डीपली सेचुएटेड स्टोमेटा मतलब संकन स्टोमेटा पाए जाते हैं बेटा, ताकि वाटर का लॉस आसानी से ना हो। तो और इन सबसे क्या होता है, सरफेस एरिया घटा दिया, थिक क्यूटिकल बना दिया और स्टोमेटा नीचे एकदम डेप्थ में रख लिए लीफ में, तो उससे क्या हुआ, ट्रांसपिरेशन से वाटर लॉस कम हो गया, ठीक है।
The gymnosperm are heterosporous. याद करिए मेरी बात को बच्चों, हेट्रोस्पोरस ये बता रहा है, इसका मतलब इसका जो गेमेटोफाइट होगा वो हमेशा डायोसियस होगा। मेल गेमेटोफाइट अलग होगा, फीमेल गेमेटोफाइट अलग होगा, तभी तो दो डिफरेंट काइंड्स के स्पोर्स माने जाएँगे, देख के थोड़ी आप बता पाएँगे। तो याद करिए यहाँ पे ये लिखा हेट्रोस्पोरस होते हैं जिम्नोस्पर्म, तो आप तुरंत समझ गए क्या कि इनका गेमेटोफाइट डायोसियस डेफिनेटली होता होगा, मेल और फीमेल गेमेटोफाइट अलग-अलग होते होंगे। आगे they produce haploid microspore, microword male के लिए आता है, मेगावर्ड हमेशा किसके लिए, फीमेल के लिए। तो दे प्रोड्यूस हैप्लॉयड स्पोर हमेशा हैप्लॉयड ही होते हैं, haploid microspores and megaspore. The two kinds of spores are produced within sporangia that are borne on sporophyll which are arranged spirally along an axis to form lax or compact strobili or cones. अब यहाँ तक की बात मैं बताऊँ कि ये कह रहे हैं कि मेन प्लांट बॉडी मैं बता देता हूँ, जिम्नोस्पर्म में स्पोरोफाइट होती है, root stem leaf well differentiate होती है। लीफ को हम लोग बेटा स्पोरोफिल कहते हैं। उसके ऊपर अब स्पोरोफिल जो है वो कॉम्पैक्ट स्ट्रोबिलाई कोन या लैक्स बना लेती है, जैसा कि आप हम लोगों ने पहले देखा था तो कोन बनाते हुए इक्विसिटम सेलाजिनेला टेरिडोफाइट को, वैसे ही जिम्नोस्पर्म में भी कोन बन जाता है। लेकिन यहाँ पर ये जिम्नोस्पर्म्स हेट्रोस्पोरस के साथ साथ डायोसियस होते हैं, तो मेल कोन अलग बनेगा, फीमेल कोन अलग बनेगा। लेकिन बेटा इसका एक्सेप्शन एक है, पाइनस। पाइनस जो है वो मोनोसियस स्पोरोफाइट रखता है। इसका मतलब ये है कि उस स्पोरोफाइट जो पाइनस का है वो मेल और फीमेल कोन दोनों सेम ट्री पे रखता है। जबकि साइकस के अंदर हम देखेंगे तो मेल कोन अलग प्लांट पे होता है और मेगा स्पोरोफिल मतलब फीमेल कोन अब्सेंट होता है, वहाँ पे मेगा स्पोरोफिल प्रेजेंट होती है, वो डिफरेंट प्लांट पे होती है। तो आप कह सकते हैं तो कि कोन जो है वो सेम प्लांट पर भी जैसे पाइनस में पाया जाता है, डिफरेंट प्लांट पर भी पाया जा सकता है। लेकिन याद रखिएगा एक्सेप्शनली मोनोसियस है पाइनस, अदरवाइज सारे जिम्नोस्पर्म डायोसियस हैं और हेट्रोस्पोरस हैं। जिम्नोस्पर्म कभी होमोस्पोरस नहीं होंगे। तो चलिए, तो आप याद रखिए स्पोरोफाइट, फिर उसके ऊपर स्पोरोफिल, फिर उस पर अब स्पोरोफिल क्या कोन के फॉर्म में है, तो हम एक स्टडी कर लेते हैं। तो स्पोरोफाइट, स्पोरोफाइट पर कोन होगा और कोन में स्पोरोफिल होगी, स्पोरोफिल में स्पोरेंजिया होगी और स्पोरेंजिया में स्पोर मदर सेल होगी और उसमें मियोसिस होगी और वो बनाएगी स्पोर। तो अब इसी को आप ऐसे कर लीजिए, मेल स्पोरोफाइट अलग, फीमेल स्पोरोफाइट अलग, मेल कोन एक पे, फीमेल कोन एक पे, माइक्रो स्पोरोफिल मेल पे और मेगा स्पोरोफिल फीमेल पे, माइक्रोस्पोरोफिल पे माइक्रोस्पोरेंजिया, मेगास्पोरोफिल पे मेगास्पोरेंजिया, माइक्रोस्पोरेंजिया में माइक्रोस्पोर मदर सेल, मेगास्पोरेंजिया में मेगास्पोर मदर सेल, इसमें मियोसिस, इसमें भी मियोसिस, इसमें बनेंगे माइक्रोस्पोर, इसमें बनेंगे मेगास्पोर। अब इनका क्या होगा, जर्मिनेशन, क्योंकि स्पोर का जर्मिनेशन होता है, और वो होगा बच्चों इंडोस्पोरिक जर्मिनेशन। ये सॉइल में नहीं जाएँगे, ये वहीं स्पोरोफाइट के ऊपर ही जर्मिनेट होते हैं। और याद रखिएगा इंडोस्पोरिक जर्मिनेशन का होना सीड बनाने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और दूसरी चीज़ जो इंपॉर्टेंट है बच्चों सीड के लिए वो हेट्रोस्पोरस नेचर। तो सीबीएसई ने यह सवाल पूछ रखा है कि बताइए सीड हैबिट होने के लिए दो कौन सी चीज़ें सबसे महत्वपूर्ण हैं। तो इंडोस्पोरिक जर्मिनेशन मेगास्पोर का होना बहुत ज़रूरी है और हेट्रोस्पोरस होना स्पोरोफाइट का बहुत ज़रूरी है। तो हेट्रोस्पोरी और मेगास्पोर का एंडोस्पोरिक जर्मिनेशन दो रिक्वायरमेंट है, दोनों पॉइंट लिख लीजिए, याद रखिएगा। पढ़ते हैं, the gymnosperm are heterosporous, they produce haploid microspores and megaspores. The two kinds of spores are produced within sporangia that are borne on sporophyll, which are arranged spirally along an axis to form lax or compact strobili or cones. The strobili bearing microsporophyll बता चुके हैं एंड माइक्रोस्पोरेंजिया बता चुके हैं are called microsporangiate or male strobili, मतलब मेल कोन। तो मेल कोन को माइक्रोस्पोरेंजिएट जिस पर माइक्रोस्पोरोफिल जिस पर माइक्रोस्पोरेंजिया होती है। The microspores develop into a male gametophytic generation which is highly reduced. Mark करिए, मतलब गेमेटोफिटिक जनरेशन ब्रायोफाइटा से जिम्नोस्पर्म में रिड्यूस होती चली आई, स्पोरोफाइट डेवलप होते चले आए, याद रखिएगा। तो gametophytic, male gametophytic generation which is highly reduced and is confined to only a limited number of cell. आप देखिए ब्रायोफाइट में वेल डेवलप्ड हम लोगों ने देखा था गेमेटोफाइट मल्टी सेलुलर हुआ करता था, जबकि जिम्नोस्पर्म में एकदम confined to only a limited number of cell पे आ गया है यहाँ पर मेल गेमेटोफाइट, तो हाईली रिड्यूस्ड है। और this reduced gametophyte is called a pollen grain. तो याद रखिए male gametophyte is equal to pollen grain. तो the development of pollen grain takes place within microsporangia, इसीलिए तो उसे हम लोग पॉलन सैक बोलने लगते हैं बच्चों। तो पॉलन सैक में या माइक्रोस्पोरेंजिया में ही पॉलन ग्रेन बनते हैं। The cones bearing megasporophyll, Jin cones में मेगास्पोरोफिल होंगी उनमें ओव्यूल होगा, या फिर megasporangia are called macrosporangiate are female strobili. मैं आपको समझाता हूं यहां पर, मतलब फीमेल स्पोरोफाइट जो होगा उस पर फीमेल कोन या फीमेल स्ट्रोबिलाई होगी, जिसका एक और नाम मैक्रोस्पोरेंजिएट होता है, जिस पर मेगास्पोरेंजिया पाई जाएंगी, जिन्हें हम ओव्यूल कहते हैं, जो मेगास्पोरोफिल पर प्रेजेंट होगी। ओके बच्चों, आई the male or female cone or strobili may be born on same tree. मैंने पहले ही बता दिया, मे बी मेल और फीमेल कोन सेम ट्री पर भी बॉर्न हो सकते हैं, जैसे पाइनस। हाउएवर, जबकि in Cycas male cones and megasporophyll, बच्चों बहुत ध्यान से सुनिए, साइकस के अंदर मेल कोन वर्ड तो इस्तेमाल हुआ है, मेगा जबकि फीमेल कोन की जगह मेगास्पोरोफिल इस्तेमाल हुआ है। इसका मतलब कि साइकस में मेगास्पोरोफिल कभी भी फीमेल कोन नहीं बनाती है। तो क्या साइकस में फीमेल कोन एब्सेंट होता है? बिल्कुल सही बात। तो in Cycas male cone and megasporophyll are born on different trees. तो पाइनस क्या हो गया बच्चों, लिख सकते हैं मोनोसियस। साइकस क्या हो गया, डायोसियस। जबकि दोनों क्या होंगे बच्चों, हमेशा हेट्रोस्पोरस। दोनों के गेमेटोफाइट क्या होंगे बच्चों, हमेशा डायोसियस। तो ये हमेशा याद रखिएगा, नोट कर लीजिए। अब आइए, the megaspore mother cell is differentiated from one of the cells of the nucellus. तो मेगास्पोर मदर सेल जो है वो डिफरेंशिएट होती है न्यूसेलस की एक सेल से, और the nucellus is protected by envelopes and the composite structure is called an ovule. पर न्यूसेलस के साथ जो अंदर का पूरा पार्ट है उन सबको मिला के एक कंबाइंड स्ट्रक्चर बोलते हैं जिसे ओव्यूल। और ovule are born on megasporophylls, ovule are born on megasporophyll, याद रखिएगा ovules are born on mega, obvious सी बात है ओव्यूल ही तो मेगास्पोरेंजिया हैं, मेगास्पोरेंजिया को ही ओव्यूल बोलते हैं, ये सवाल पूछा गया है। तो मेगास्पोरेंजिया या ओव्यूल वो मेगास्पोरोफिल पर ही तो होंगे, which may be cluster to form female cone, जो क्लस्टर हो जाए अगर मेगास्पोरोफिल तो फीमेल कोन बनाएंगी। अब megaspore mother cell divides meiotically, meiosis होगी टू फॉर्म फोर मेगास्पोर, चार मेगास्पोर बनेंगे बच्चों।
इनमें से तीन मेगा स्पोर्स जो होंगे बच्चों वो डिजनरेट हो जाएँगे और सिर्फ एक मेगा स्पोर जो होगा, one mega, one of the megaspores enclosed within the megasporangium या न्यूसेलस कह लीजिए, जो आगे चल के डेवलप होगा एक मल्टी सेलुलर। आप जानते हैं मेगा स्पोर हो तो, अ, हैप्लॉइड होगा और स्पोर है तो गारंटी जर्मिनेट होके क्या बनाएगा बच्चों, गेमेटोफाइट। तो मेगा है तो female gametophyte, megaspore develops into a multicellular female gametophyte. अब उस फीमेल गेमेटोफाइट, गेमेटोफाइट का मतलब क्या है, फीमेल गेमेटोफाइट है तो गेमेट प्रोड्यूस करेगा, कौन सा, फीमेल गेमेट, मतलब फीमेल सेक्स ऑर्गन होगा। तो उस female, female gametophyte that bears two or more, mark करिए बच्चों, टू आर मोर, दो या दो से ज्यादा आर्किगोनिया होते हैं या फिर जिन्हें फीमेल सेक्स ऑर्गन हम कहते हैं। The multicellular female gametophyte is also retained within megasporangium. तो याद रखिए बच्चों, मल्टी सेलुलर फीमेल गेमेटोफाइट जो है वो मेगास्पोरेंजियम के अंदर ही रिटेन होती है। तो ये लाइन इंपॉर्टेंट है, इसे आप ध्यान रखेंगे। आगे देखिए बच्चों, unlike bryophyte and pteridophytes in gymnosperm, बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है बच्चों, इसे जरूर ध्यान रखिएगा। Unlike bryophytes and pteridophytes, in gymnosperms the male and female gametophytes do not have an independent free living existence. चलिए, ब्रायोफाइट्स के अंदर और टेरिडोफाइट्स के अंदर बच्चों मेल और फीमेल गेमेटोफाइट फ्री लिविंग और इंडिपेंडेंट होते हैं, जैसा मैंने वहाँ पर आपको बताया है। लेकिन जिम्नोस्पर्म में मेल और फीमेल गेमेटोफाइट कभी भी इंडिपेंडेंट और फ्री लिविंग नहीं होंगे, याद रखिएगा, मार्क कर लीजिए, most important. They remain within the sporangia retained on the sporophyte, तभी तो ये सीड बनाते हैं। The pollen grain is released from the microsporangium, they are carried in air currents. तो पॉलन ग्रेन एयर करंट से जब फैलता है तो इसे एनिमोफिली बोलते हैं, ये आप लिख सकते हैं। तो जिम्नोस्पर्म में क्या पाई जाती है, anemophily. And come in contact with the opening of the ovules borne on megasporophyll. The pollen tube, pollen tube बनेगी carrying the male gametes grows towards the archegonia. तो मेल गैमेट जो हैं वो दो अगर हैं और उनके लिए दो से ज़्यादा, इसीलिए दो या दो से ज़्यादा एग की ज़रूरत पड़ती है बच्चों। यहाँ, यहाँ पर अगर देखा जाए तो फर्टिलाइजेशन के पहले इंडोस्पर्म बन जाता है। अब आप कहेंगे इंडोस्पर्म कहाँ था, तो जो मल्टी सेलुलर फीमेल गैमेटोफाइट पिछले पैराग्राफ में आपने देखा उसी का नाम हम लोग एंडोस्पर्म कह देते हैं, क्योंकि वही न्यूट्रिशन प्रोवाइड करता है। तो लिख लीजिए कहीं पर, multicellular female gametophyte is called the endosperm, it is haploid क्योंकि गैमेटोफाइट है, and it form before fertilization. जबकि एंजियोस्पर्म में क्या होता है कि हमेशा आफ्टर the fertilisation और, अ, हमेशा ट्रिप्लॉयड और थ्री एन होता है, तो ध्यान रखेंगे। The pollen tube carrying the male gametes to grow towards archegonia in the ovules and discharge their contents. दोनों के दोनों गेमेट, अ, अलग आर्कीगोनिया में रिलीज कर दिए जाएँगे। दो या दो से ज़्यादा है तो कोई दिक्कत है ही नहीं है, फीमेल गेमेट भी ज़्यादा है। Discharge their content near the mouth of archegonia. Following fertilization, फिर फर्टिलाइजेशन होगा बच्चों, जाइगोट बनेगा, जाइगोट से एम्ब्रियो बनेगा, और जैसे ही फर्टिलाइजेशन हो गया अब ओव्यूल जो है वो सीड कहा जाने लगेगा, जो कि कवर्ड नहीं होगा ओवरी वॉल से, इसीलिए उसे नेकेड सीड कहेंगे, इसीलिए उसे वेल एक्सपोज्ड सीड कहेंगे, और यहाँ पर फ्लावर और फ्रूट बिल्कुल भी नहीं बनेंगे। फिगर में आइए बच्चों, फिगर एक साइकस का पहले दिया गया, अच्छे से देख लीजिए। दूसरा पाइनस का दिया गया है, अच्छे से देख लीजिए। पाइनस मोनोसियस है, बार-बार बता रहा हूँ, याद रखिएगा। और, अ, पाइनस हो चाहे साइकस, सारे जिम्नोस्पर्म हेटेरोस्पोरस होते हैं बच्चों, याद रखिएगा। और before the fertilization haploid endosperm बनता है और वो मल्टी सेलुलर फीमेल गैमेटोफाइट ही होता है, याद रखिएगा बच्चों। डायोसियस इसका, अ, गैमेटोफाइट होता है हमेशा, ये भी याद रखिएगा बच्चों। तो और लास्ट फिगर जो दिया है इंपॉर्टेंट है बच्चों, वो देखिएगा, जो गिंकगो का है और उसमें लॉन्ग शूट और ड्वार्फ शूट और सीड तीनों लेबलिंग अच्छे से ध्यान रखिएगा बच्चों। ये था अपना जिम्नोस्पर्म। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। Okay, thank you, God bless you बच्चों।